जी फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं YouTube channel voice of kayani और मैं सफदर खान kayani। अच्छा फ्रेंड्स, HPLC का जो mobile phase है वेरी इंपॉर्टेंट है, मूविंग सॉल्वेंट बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके troubleshooting के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आज वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आप mobile phase हैंडलिंग ठीक तरीके से नहीं करते तो उनका कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं और उसका डायरेक्टली इम्पैक्ट आपकी एनालिसिस पे और आपके सिस्टम पे क्या हो सकता है वो डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमेशा याद रखा करें जब भी HPLC को ऑपरेट करें तो mobile phase के हवाले से जो प्रिकॉशन है उसको हमेशा अपने जहन में रखा करें और उसको लेके आगे HPLC के ऑपरेशन को ले जाया करें। तो सबसे पहले बात करते हैं mobile phase की प्रिपरेशंस के हवाले से। अगर आप mobile phase की पीएच जो है अगर वो ठीक तरीके से मेंटेन नहीं करते जो रिकमेंडेड है मेथड के अंदर, तो इसका इम्पैक्ट डायरेक्ट आपकी पीक शेप पे आता है। आपकी सिस्टम की जो पीक है, एनालिसिस की जो पीक है, उसमें शोल्डरिंग के चांसेस, स्प्लिटिंग के चांसेस बढ़ते हैं। और दूसरा एक और मेजर इफेक्ट है, अगर पीएच ठीक एक्यूरेट मेंटेन नहीं है तो आपका पीक का जो रिटेंशन टाइम है वो आउट हो जाता है। तो डेफिनेटली जब आप एनालिसिस कर रहे हो और आपके पीक का रिटेंशन टाइम आउट हो, बहुत ज़्यादा हो, तो आपके एनालिसिस एक्सेप्टेबल नहीं है। और ड्यूरिंग एनालिसिस अगर आपकी पीक शेप खराब हो गई, यानी पीक स्प्लिटिंग आ गई, पीक शोल्डरिंग आ गई, shoulder peak आ गई, तो not acceptable, आपकी एनालिसिस खराब हो जाएगी, आपका टाइम का लॉस है। तो इसलिए इसमें रेमेडी रिकमेंडेशन यही है, जब भी पीएच मेंटेन करें mobile phase के हवाले से तो एक्यूरेट मेंटेन किया करें। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके mobile phase की फिल्ट्रेशन। अगर आप फिल्ट्रेशन प्रॉपर नहीं करते, बाईपास कर रहे हैं, लिखा हुआ है कि पॉइंट टू टू से फिल्ट्रेशन करने कुछ mobile phase की कंपोजिशन ऐसी होती है, लेकिन अगर पॉइंट आप पॉइंट फोर फाइव से कर रहे हैं तो डेफिनेटली पर्टिकुलेट्स या कंटामिनेंट्स के जाने के चांसेस बढ़ते हैं। जब आपकी सिस्टम में mobile phase के थ्रू कंटामिनेंट्स या पर्टिकुलेट्स सिस्टम में जाएंगे, ट्यूबिंग में जाएंगे, कॉलम में जाएंगे, तो डेफिनेटली आपके सिस्टम में ब्लॉकेज के चांसेस बढ़ेंगे, आपके फ्रिट्स ब्लॉक होने के चांसेस बढ़ते हैं, आपके कॉलम में कंटामिनेशन के बाद, पर्टिकुलेट्स के बाद सिस्टम का बैक प्रेशर हाई होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। होगा क्या अल्टीमेटली, जब अगर फिल्ट्रेशन ठीक नहीं की और पर्टिकुलेट सिस्टम में गए तो सिस्टम का बैक प्रेशर हाई कर देंगे। अगर ड्यूरिंग एनालिसिस आप कर रहे हो और सिस्टम का बैक प्रेशर हाई हो गया, डेफिनेटली एनालिसिस इफेक्ट कर जाएगी, टाइम लॉस, आपका टाइम वेस्ट होगा। और दूसरा, सिस्टम में लीकेज के चांसेस बढ़ जाएंगे। किसी भी पॉइंट से लीक्स हो सकता है, आपके चेक वॉल से लीक हो सकता है, आपकी सील्स लीक कर सकती हैं, आपका जो कॉलम का इनलेट है, आउटलेट है, वो लीक कर सकता है, आपके कॉलम की लाइफ डिक्रीज हो सकती है अगर कंटिन्यू पर्टिकुलेट्स जा रहे हैं थ्रू mobile phase. तो हमेशा याद रखें, जब भी mobile phase यूज करना है प्रॉपर फिल्ट्रेशन करनी है, बेशक डबल फिल्ट्रेशन कर ले, बाज़ जगहों में रिकमेंडेड होता है, लेकिन फिल्ट्रेशन को आपने बाईपास नहीं करना। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट mobile phase के हवाले से वो है एयर्स ट्रैप होना। अगर आपके सिस्टम में एयर जा रही है थ्रू mobile phase, अगर mobile phase को आप डीगेस नहीं कर रहे, mobile phase में स्टेप्स होता है डीगेसिंग का, अगर आप mobile phase को डीगेस नहीं करते, इस सिस्टम को, इस स्टेप को बाईपास करके फिल्टर करके डायरेक्ट HPLC पे ले जाते हैं, तो डेफिनेटली थ्रू mobile phase आपके सिस्टम में एयर जा रही होगी। जब सिस्टम में एयर जाती है, सिस्टम में एयर ट्रैप हो जाती है, तो डेफिनेटली आपकी एनालिसिस इफेक्ट करती है in sense of peak area. आपके सिस्टम का पीक एरिया में वेरिएशन आ जाएगा और वो आपके एनालिसिस को इफेक्ट करेगा। दूसरा, आपके सिस्टम का प्रेशर अनस्टेबल हो जाएगा। जो सिस्टम का प्रेशर है वो अनस्टेबल हो जाएगा, अप्स होगा कभी डाउन हो होगा, जो आपको अलाउ नहीं करेगा आप अपनी एनालिसिस को आगे लेके जाए। तो इसीलिए अगर थ्रू एयर चली गई आपके mobile phase के थ्रू सिस्टम के अंदर, तो आपके एनालिसिस इफेक्ट हो जाएगी। तो हमेशा याद रखिए, जब भी mobile phase को डीगेसिंग वाले पॉइंट को कभी भी बाईपास नहीं किया करें और प्रॉपरली सोनिकेटर पे डीगेस किया करें पाँच मिनट तक कम से कम, और कैप हटा के। इसमें एक बेवकूफ़ी लोग ये करते हैं कि जो जिसमें mobile phase बनाए फिल्ट्रेशन कर लेते हैं, उसके बाद जो बॉटल होती है mobile phase की, जिसको ऑटोक्लेवेबल बॉटल आप नॉर्मली यूज़ करते हैं, जो रिकमेंडेड HPLC की बॉटल्स हैं, उसके ऊपर कैप लगा रहता है और वो डीगेस हो रहा होता है। ये प्रैक्टिस ठीक नहीं है, ऊपर से कैप हटा देना चाहिए, फिर डीगेस करना चाहिए और उसके बाद उसको प्रॉपर डीगेस करने के बाद HPLC पे लेके जाएं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हमेशा याद रखिएगा। इसके अलावा एक और चीज़ है mobile phase की मिक्सिंग। अगर आप mobile phase की मिक्सिंग ठीक नहीं करते, mobile phase आपका होमोजेनाइज नहीं है, अनडिजोल्व पार्टिकल भी उसके अंदर है, तो वो mobile phase आपका अनस्टेबल रहेगा। जब आपका mobile phase अनस्टेबल है, होमोजेनाइज नहीं है, मिक्स ठीक तरीके से नहीं है, ये भी डायरेक्टली इफेक्ट करता है आपके एनालिसिस को। मे बी कि आपके माइक्रोलीटर में वेरिएशन आ जाए, मे बी कि आपके जो पीक एरिया उसमें वेरिएशन के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए इसमें हमेशा पॉइंट याद रखा करें, mobile phase को प्रॉपर मिक्स किया करें सोनिकेटर के बाद, स्टीरर के ऊपर प्रॉपरली उसको मिक्स किया करें, मैग्नेटिक बीट डाल के उसके साथ प्रॉपरली। जब वो बिल्कुल होमोजेनाइज होते हैं उसके बाद उसके जो स्टेप्स है, पीएच मेंटेन करना, फिल्ट्रेशन करना या डीगेस करना, इस स्टेप को लाजमी, लेकिन आपने मिक्सिंग ठीक तरीके से करनी। क्लियर हो गया फ्रेंड्स? ये वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है mobile phase के हवाले से जो लोग केयर करते हैं, केयर नहीं करते, और फिर वो सारे जो कॉन्सिक्वेंसेज है HPLC एनालिसिस में जो प्रॉब्लम सामने आते हैं उनकी एनालिसिस डिस्टर्ब होती है। हमेशा mobile phase की troubleshooting में ये पॉइंट याद रखा करें, mobile phase को लाइट मत लिया करें, ये आपका मूविंग सॉल्वेंट है और वेरी इंपॉर्टेंस रखता है हर एस्पेक्ट से। जो मैंने पॉइंट्स बताए उनको हमेशा जहन में रखा करें और उसके लिहाज से mobile phase को बना के आगे HPLC पे लेके जाया करें। होपफुली वीडियो आपने लाइक की होगी। वीडियो पे एंड करते हैं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, कोई भी क्यूरीज आप ओपनली पूछ सकते हो। और जो लोग चैनल पे न्यू हैं उनसे अगेन कहूँगा चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की टेक्निकल वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।